नमस्कार दोस्तों, जो रिसेंट ट्रेंड देखा गया है Indian real estate market में कि NRIs बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं in investing in real estate in India, इस पर मैंने ऑलरेडी बात की हुई थी real estate bull run के वीडियो में, और अभी जो सिग्नेचर ग्लोबल 37D का मैंने रिव्यू किया था उसमें भी अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन्हें ज़रूर देखें। और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं रियल एस्टेट के ऐसे ही एजुकेटिव वीडियोज़ और प्रोजेक्ट्स के अनबायस्ड रिव्यूज़ लाता रहता हूं, तो ऐसे वीडियोस को मिस ना करने के लिए अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं NRIs अब इतना इंटरेस्ट क्यों दिखा रहे हैं Indian real estate मार्केट में। बात मैंने ऑलरेडी उन वीडियोस में की हुई है, बट एक बारी मैं रीआइटरेट कर देता हूँ। सो, सबसे पहले तो इनको गिव बैक का एक फीलिंग आता है कि वो रूट से कनेक्टेड हैं जब वो Indian real estate मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। गवर्नमेंट बहुत स्टेबल लग रही है क्योंकि इस गवर्नमेंट की पैकेजिंग एंड प्रेजेंटेशन बहुत बेहतरीन है। मैं कहूँ अगर एक्स करते हैं तो वो एक्स स्क्वायर दिखाते हैं, तो इस तरीके की प्रेजेंटेशन पहले गवर्नमेंट्स में मिसिंग थी, तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है। गवर्नमेंट भी स्टेबल है। ऑप्शंस जो या वहाँ पर NRIs के लिए आते हैं वो बहुत कॉस्टली हैं और Indian मार्केट NRIs के लिए बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल लगता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में उन्हें किसी भी तरीके की कोई लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जो Reverse Migration के चांसेस हैं वो कहीं ना कहीं बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और पिछले ईयर्स में कुछ अगर कंपेयर करें स्पेशली कोविड के बाद, तो Reverse Migration में बहुत बड़ा उछाल आया है। तो NRIs अब ये सोच पा रहे हैं कि वो इंडिया वापस जा कर के रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, एक वेल स्टैंडर्ड लाइफ वहाँ पर जी सकते हैं जो कि वो डिज़र्व करते हैं। और पहले एक NRI होना एक सेलिब्रेट किया जाता था, राइट, एक स्टेटस होता था, लेकिन आज के डेट में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर इसलिए है क्योंकि जब पहले कोई NRI आता था, जैसे कि जो हमारे रिलेटिव्स हैं पहले रहते थे, आईफोन का सबसे लेटेस्ट वर्जन लेकर के पहली बार हम उनके हाथों में देखते थे, चाहे P S one, P S two वगैरह हुआ, राइट। तो इस तरीके की चीज़ें पहले हुआ करती थी, हमें बहुत फैसिनेटिंग लगता था NRI होना, बट आज के डेट में जस्ट अनदर थिंग है NRI होना, अब सेलिब्रेट नहीं किया जाता। ये भी एक रीज़न है कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कि NRIs बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं Indian real estate मार्केट में। बहुत अच्छी चीज़ है। तो जब भी NRIs India में इन्वेस्ट करते हैं तो मुझे बहुत खुशी मिलती है क्योंकि बाहर का पैसा अंदर आ रहा होता है और वो कनेक्टेड भी फील करते हैं अपने रूट से, Indian इकोनॉमी स्ट्रांग होती है। बट रिसेंट टाइम्स में जो कुछ Domestic Investors हैं उनके लिए भी कहीं ना कहीं ये चैलेंजिंग होता जा रहा है क्योंकि जो middle class, lower middle class वाली चीज़ें ऑप्शंस आनी चाहिए थी, वो अभी नहीं आ रही हैं, तो इस पर बात करेंगे। अगर आप डोमेस्टिक इन्वेस्टर हैं तो भी आपको ये वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि मैं ये NRI वाला कनेक्ट करूंगा Domestic Investors के लिए in the later phase of this video, so please stay tune till the end. तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कि NRIs को फोर्स कर रहे हैं, NRIs को फोमो दे रहे हैं यहाँ पर Indian real estate में इन्वेस्ट करने के लिए। तो अब बात कर लेते हैं कि NRIs गलती कहाँ पर कर रहे हैं। अगर कोई इंडिविजुअल NRI है, उसने अभी तक वहाँ पर अपने लिए जहाँ भी रह रहा है, लेट्स से ऑस्ट्रेलिया में हो, कनाडा में हो, यूरोप के किसी कंट्री में हो, इंग्लैंड में हो, अगर वहाँ पर आपने अभी तक अपने लिए अपार्टमेंट बुक नहीं किया है या वहाँ पर अपना एक घर ओन नहीं करते हैं और आप Indian real estate मार्केट में इंटरेस्टेड हैं, तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही बेसिक मिस्टेक है जो आप कर रहे हैं। I understand कि वहाँ पर अफोर्डेबिलिटी उतनी नहीं है, चीज़ें बहुत महंगी हैं और जो अभी इंटरेस्ट हाइक्स हुए हैं उसकी वजह से अफोर्डेबिलिटी और भी कम हो गई है। पर आप ड्रीम लैंड में ना रहें, आगे आने वाले टाइम में इंटरेस्ट रेट्स मुझे नहीं लगता कि दो या तीन या चार बेसिस पॉइंट गिर जाएं, इतना कभी नहीं होता। हार्डली एक डेढ़, बहुत ज़्यादा तो दो, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो अफोर्डेबिलिटी अगर आप आज किसी एक कंट्री में, लेट्स से सिटी की बात कर लेते हैं, लंदन में कोई एक अपार्टमेंट, ग्रेटर लंदन एरिया में आप कोई अपार्टमेंट अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो दो साल बाद भी आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ इंडिया के साथ नहीं है, आप इंडिया में चार साल बाद भी अफोर्ड कर पाएंगे क्योंकि आपके पास कंपेरेटिवली एक्युमुलेटेड पैसा ज़्यादा है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है कि NRIs Reverse Migration होते हुए देख रहे हैं और वो सोच पा रहे हैं कि रिटायरमेंट लाइफ इंडिया में जी जा सकती है। तो पहले ऐसा नहीं होता था, बट आप वापस आ सकते हैं सर, आपका बच्चा नहीं आ पाएगा। सबसे बड़ा चैलेंजिंग चीज़ है, अगर वो उसी इन्वायरमेंट में पला बढ़ा है तो वहाँ पर वो ज़्यादा कंफर्टेबल होगा। आप इंडिया में आकर के रह सकते हैं, गोलगप्पे के चटकारे आपको बहुत अच्छे लगते हैं, आप यहाँ पर स्ट्रीट फूड तो एंजॉय कर पाएंगे, बट आपका बच्चा एंजॉय नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसे वो वैक्सीन्स नहीं लगी हैं जो बचपन में लगनी चाहिए थी, वो इस इन्वायरमेंट में पला बढ़ा नहीं है, जिन बैड सेल्स के साथ, जिन वायरसेस के साथ हम जी लेते हैं, आपका बच्चा नहीं जी पाएगा। तो फूड पॉइजनिंग के चांसेस हमेशा होते रहेंगे। तो अगर मैं कहूँ कि वो जोमेटो से कुछ ऑर्डर नहीं कर सकता, स्ट्रीट पर जा कर के कुछ खा नहीं सकता, दोस्तों के साथ ईट आउट नहीं कर सकता, राइट। अगर वो यहाँ पर जॉब भी कर रहा है, लोग पार्टी वगैरह के लिए जाते ही जाते हैं, वहाँ पर भी वो नहीं कर पाएगा। तो ऐसे केस में life is a hell I should say, right. जब आप सोशली इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे, स्पेशली खाने पीने वाली चीज़ जगहों पर, तो ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा। अब मान लेते हैं अगर चाइल्ड आ भी जाता है वापस, तो बुरा क्या है फॉरेन कंट्री में इन्वेस्ट करने के लिए, स्पेशली ऐसी कंट्रीज़ में या ऐसी सिटीज़ में जहां आप रह चुके हैं, जो आपको पसंद है। तो अगर आप वहां पर इन्वेस्ट करेंगे तो एप्रिसिएशन उतना नहीं मिलता, बट रेंटल बहुत बेहतरीन है। जो वहाँ के लोकल्स हैं, अगर मैं एग्जांपल ले लूँ न्यूयॉर्क सिटी का, लंदन का, तो दोनों जगह ही देखें तो जो हम Indian और पाकिस्तानीज़ हैं उन्होंने real estate पर बहुत अच्छा इन्वेस्ट किया हुआ है, हिस्टोरिकली बहुत अच्छा किया हुआ है और आज वो अच्छे पैसे पर बैठे हुए हैं और वो ऐसे लोग इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, राइट। ऐसे लोगों का बिल्कुल welcome है। बट आप अगर वहाँ पर अपने लिए कोई वेल्थ नहीं बना पा रहे हैं और यहाँ पर सिर्फ इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं ये सोच के कल को मैं आ जाऊँगा, तो ये बहुत बेसिक मिस्टेक है जो कि आप कर रहे हैं। नेक्स्ट चीज़ जो इसी से रिलेटेड है, रेंटल इनकम। अगर आप इंडिया में कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसकी रेंटल इनकम से फॉरेन में आप अपने बच्चे का एक्स्ट्रा करिकुलर क्लासेस भी नहीं करा पाएंगे। Let's say अगर आप चेस खिलाना चाहते हैं उसको, या क्रिकेट के लिए कुछ खिलाना चाहते हैं, फुटबॉल खिलाना चाहते हैं, उसकी क्लासेस की फ़ीस जो महीने में 4 या 5 क्लासेस की फ़ीस होगी, उससे वो आपकी रेंटल वैल्यू से कवर नहीं हो पाएगी, राइट। और अगर इसका रिवर्स कर लें कि कल को आपने कहीं लंदन में इन्वेस्ट किया हुआ है और आप इंडिया आ चुके हैं, तो आपको पैसा मिलने वाला है पाउंड में या जेनरिक होकर के कहें तो यूएसडी में, और वो पैसा यहाँ पर आपके हाउस होल्ड एक्सपेंसेस को ईजिली कवर कर लेगा। तो बिफोर Investing in India जो मेरा पहला चेकलिस्ट होता है कि कोई भी NRI जो मेरे से कनेक्ट करता है, क्या उसने अपने लिए वहाँ पर घर लिया है। Let's say generally जो एक्सक्यूजेज होते हैं, I will say excuses only, कि आज मैं यहाँ हूँ कल को मैं वो कहीं और रहूँगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको जो शहर पसंद हो वहाँ पर अगर आप एलिजिबल हैं और परमिट परमिटेड हैं वहाँ पर कोई भी प्रॉपर्टी खरीदने की, तो एक अच्छे से शहर में देख करके आपको ले लेना चाहिए, राइट। चीज़ें आज आपके लिए अफोर्डेबल कम हैं, कल और भी ज़्यादा दूर होने वाली हैं। इंडिया आपके लिए फिर भी अफोर्डेबल ही रहेगा। नेक्स्ट, आज आपको अलाउड है वहाँ पर प्रॉपर्टी परचेज करना। हो सकता है कि गवर्नमेंट वहाँ की पॉलिसी चेंज कर दे और आपको अब अलाउड ही ना हो, जैसे कि अभी रिसेंटली कनाडा में हुआ, राइट। ऑस्ट्रेलिया में आप अभी भी ले सकते हैं, यूके में आप अभी भी ले सकते हैं, यूरोप के मैक्सिमम कंट्रीज़ में आप ले सकते हैं, तो प्लीज़ लीजिए, राइट। कल को पॉलिसीज चेंज हो सकती हैं और आप वंचित रह सकते हैं ऐसी चीज़ों से, तो ले लीजिए। अपार्टमेंट का ग्रोथ उतना अच्छा नहीं होगा बट रेंटल वैल्यू बहुत अच्छी होगी। कल को आप इंडिया शिफ्ट भी हो गए तो उस रेंटल से आप अपने एक्सपेंसेस का मेजर पार्ट कंट्रीब्यूट करा सकते हैं, राइट। उसको सेल भी करेंगे तब आप यूएसडी से आईएनआर में कन्वर्जन रखेंगे तो वो भी फ्रूटफुल होता है।
नेक्स्ट चैलेंजिंग चीज़ क्या है, लेट्स से आपने इन्वेस्ट तो कर दिया। इन्वेस्ट करना बहुत आसान है, आजकल वर्चुअल क्लोजर्स आ चुके हैं, ईजिली आप वहाँ से चीज़ें परचेज़ कर सकते हैं। आपने यहाँ से आर आर टी जी एस किया, एन ई एफ टी किया, पैसा सीधा उनके अकाउंट में चला गया। और यहाँ पर लोग आपको समझाने के लिए जो क्लोजिंग मैनेजर्स हैं, ब्रोकर्स हैं, वो लगे हुए हैं, राइट, उनकी पूरी फोर्स है। बट जब आप इसको लिक्विडेट करने के लिए आएंगे तो बहुत मुश्किल है इसको लिक्विडेट करना, वहाँ से एक अच्छी डील क्रैक पर कर पाना। यही ब्रोकर्स हैं जो कि यहाँ पर लोकली कहते हैं कि NRI वाला केस है, मतलब वो डील थोड़ी सी फेवरेबल हो सकती है for broker and for a potential buyer. तो डील्स आप उस तरीके की क्रैक नहीं कर पाएंगे लिक्विडेट करने के टाइम पर। और लिक्विडेशन के टाइम पर जब आप पैसा इंडिया से फॉरेन कंट्री में ले जाएंगे तो उसका एक अलग पेन है, जो आपको इनिशियली लग रहा था कि काफ़ी अफोर्डेबल है, राइट, बहुत सस्ता लग रहा है Indian मार्केट, बट जब आप इंडिया से लिक्विडेट करेंगे तो वहाँ पर आप कुछ भी नहीं ले पाएंगे, right. Let me make it clear for you, I know all the market very well, right. तो ये सोचना कि Indian एसेट्स को मैं लिक्विडेट करके वहाँ पर कुछ एक अच्छी सी प्रॉपर्टी खरीद लूँगा, कल को उसको अफोर्डेबल बना लूँगा, तो ऐसा होता हुआ मुझे नहीं दिखता। इतना भी इंडिया ग्रो नहीं करेगा कि एक अपार्टमेंट अगर लेट से कोई टोक्यो में अपार्टमेंट है टू एल डी के का, राइट, पाँच साल बाद आप यहाँ पर एक टू एल डी के बेच करके वहाँ पर ले पाएँ, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, राइट। तो बी प्रैक्टिकल। आज आप जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं या मुश्किल से अफोर्ड कर पा रहे हैं, कल को वो चीज़ आपसे और दूर ही होने वाली है। जो चीज़ आज आपके लिए सस्ती है वो कल भी हो सकता है कि थोड़ी सी ही महंगी हो, बट फिर भी अफोर्डेबल ज़रूर होगी। तो नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। आप टोटली ब्रोकर पर डिपेंडेंट होंगे for renting it out, for selling it. जैसा कि मैंने बताया, सबसे बड़ी बड़ा जो चैलेंजेस है मेंटेनेंस का चैलेंजेस है। अब मेंटेनेंस के लिए भी आप ब्रोकर पर डिपेंडेंट होंगे, वो एक्स का टू एक्स मांग, मांगता है हर एक चीज़ के लिए। अब प्रॉपर्टी आपने रेंटल पर तो दी हुई है, बट कई केसेस में जब ये रेंटेड नहीं होता है, खाली होता है अपार्टमेंट, तो उसका यूटिलाइजेशन किसी और केस में भी किया जाता है, राइट, जहाँ पर कि नहीं करना चाहिए। तो आप प्रॉपर्टी को आकर के देख नहीं पाते हैं, जिससे कि बहुत बड़े चैलेंजेस आते हैं। स्पेशली जो वेकेंट फ्लैट्स होते हैं उनमें सबसे बड़ा चैलेंज देखा गया है। कई कई केसेस में धोखाधड़ी भी देखी गई है। तो सोच समझ कर इन्वेस्ट करें। जो नेक्स्ट चैलेंज मैं देखता हूँ, सीएलपी का चैलेंज देखता हूँ। आप अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी में यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। आजकल बिल्डर्स डिमांड रेज करने के लिए एक प्री इंटीमेशन लेटर निकाल देते हैं, काम दिखाते हैं कि अक्टूबर तक इतना हो जाएगा, जो कि होता हुआ नहीं दिखता, राइट, और उसमें एंड डेट भी चालाकी से कम की डाल देते हैं। तो सीएलपी तो कहने के लिए है, बट जब आप एक्चुअल में जाएंगे देखेंगे तो उतना काम भी नहीं हुआ होता। सीएलपी कहने के लिए कंस्ट्रक्शन लिंक प्लान है, बट आप ज़ीरो परसेंट काम पर ऑलरेडी 25 से 30 परसेंट पैसा दे चुके होते हो, तो वैसे भी वो सीएलपी नहीं रह जाता। और सीएलपी के लिए जो एडिशनल डिमांड्स रेट रेस करता है बिल्डर, उसमें भी कहीं ना कहीं बदमाशी करता है। प्री इंटीमेशन लेटर के नाम पर डिमांड लेटर फिर वो रिलीज़ करता है। तो इस तरीके की चीज़ों की धोखाधड़ी से आप बच सकते हैं अगर आप इंडिया में रहते, जा कर के देख पाते, किसी ग्रुप में रहते कि यस काम कितना हुआ है, क्या ऐसे लोग भी हैं आपके साथ जिन्होंने हाउसिंग लोन लिया है, क्योंकि हाउसिंग लोन के केस में बैंक ये वेरीफाई करता है कि जो कंस्ट्रक्शन बिल्डर क्लेम कर रहा है वो फिजिकली वहाँ पर प्रेजेंट है या नहीं है। सबसे लास्ट में राइट, आपको कोई टैक्सेशन बेनिफिट नहीं है। अगर आप अपनी वहाँ के कंट्री में, फॉरेन कंट्री में इन्वेस्ट करें तो हो सकता है कि आपको टैक्सेशन बेनिफिट भी मिले, depending on which country and city you are living in. But यहाँ पर तो आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला, और जब आप लिक्विडेट करके वापस ले जाएंगे तो आप डिक्रेटेड वैल्यू पाएंगे। तो ये थी एक क्लियर पिक्चर NRIs के लिए। अब यही चीज़ हमारे Domestic Investors के लिए कैसे डायरेक्टली एप्लीकेबल है, इस पर बात कर लेते हैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो का। तो अभी रिसेंटली जो मैंने आपको एनालिसिस बताई NRIs India में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं, सेम एप्लीकेबल है ये Domestic Investors के लिए। मैं ऐसे कई प्रोफेशनल से मिलता हूँ जो रहते तो मुंबई, Gurgaon, नोएडा, दिल्ली जैसे शहरों में हैं, बट इन्वेस्ट करते हैं अपने टीयर टू सिटी में, अपने जो पेरेंट्स हैं उनके सजेशंस के बेसिस पर। क्या ये कहीं से लॉजिकल डिसीजन है? तो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी लॉजिकल नहीं है। पेरेंट्स की अपनी एक सेल्फिशनेस होती है कि वो चाहते हैं कि आप उन्हीं टीयर टू सिटीज़ में इन्वेस्ट करें, जिससे कि वो अपने सोसाइटी में ये दिखा पाएँ कि हमारी फैमिली अच्छा कर रही है, हमने ये प्लॉट लिया या प्लॉट पे बहुत अच्छा सा पचास साठ लाख रुपए लगा करके घर बना लिया। अब आपके ऊपर हो सकता है लैंड लोन ना लिया हो, आपने लैंड पूरी की पूरी अपने सेविंग से लगा दी हो, बट कंस्ट्रक्शन के लिए मोस्ट प्रॉब्ली आप पैसे लेंगे। कई कई केसेस में पेरेंट्स भी हेल्प करते हैं, बट कहीं ना कहीं जो लाइबिलिटी आती है वो वर्किंग प्रोफेशनल पर ही आती है। उस केस में आप एक टीयर टू सिटी के इन्वेस्टमेंट में की लाइबिलिटी में नीचे दबे हुए रहते हैं, और जो टीयर वन सिटी में इन्वेस्टमेंट है वो कहीं भी नहीं देख पाते, इवन सोच भी नहीं पाते, क्योंकि जो इनिशियल तीस से चालीस लाख इवन पचास लाख रुपए चाहिए आपको यहाँ की मार्केट में एंट्री करने के लिए, वो आपके पास होते नहीं हैं। जनरली मैंने देखा है बीस से पच्चीस लाख रुपए हुए, वहाँ पर एक अच्छी खासी लैंड आ जाती है, और पिताजी को पता होता ही है हमेशा, राइट, कि हमारे बच्चे के पास कितना क्या है। तो फादर चाहते हैं कि वहाँ पर वो टीयर टू सिटी, सिटी में कोई लैंड ले लें, कंट्रीब्यूशन में ही ले ले, कल को हम कुछ कंस्ट्रक्शन करके और अच्छा बेहतर कुछ कर पाएँ। बट यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं वो ये नहीं सोचते कि आज रेंट लेट से पंद्रह हज़ार रुपये है, कल को ये पच्चीस, तीस, पैंतीस हज़ार रुपये होने वाला है, पचास हज़ार रुपये होने वाला है। टीयर टू सिटी में इतना रेंटल का ग्रोथ नहीं होगा, हार्डली पाँच से सात हज़ार। अगर एग्जांपल लें कि पटना में एक इंडिपेंडेंट हाउस आप सात से आठ हज़ार, दस हज़ार तक ईजिली पा सकते हैं। वहाँ पर यही रेंटल Gurgaon जैसे शहर में आपको एक से डेढ़ लाख रुपए का है। तो वहाँ के रेंटल इनकम से, पटना में आपने एक अपार्टमेंट लिया, वहाँ के रेंटल इनकम से आप यहाँ पर वापस से सेम चीज़ कि यहाँ पर आप वापस से अपने बच्चे के एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के लिए फ़ी भी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि चेस भी अगर आप अपने बच्चे को खिलाना चाहते हैं तो बारह पंद्रह हज़ार I think yes charges हैं और बहुत रीजनेबल चार्जेस हैं, राइट। तो आप तो वहाँ से कुछ भी नहीं कर पाए, राइट। तो अगर मैं रेंटल की बात देखूँ तो कल को रेंटल ये और भी बढ़ना है। पटना जैसे शहर में टीयर टू, किसी भी टीयर टू सिटी में रेंटल इतना नहीं बढ़ेगा जितना कि किसी टीयर वन सिटी में बढ़ेगा। तो अगर आज आप रेंटल मुश्किल से अफोर्ड कर पा रहे हैं, आप यहाँ पर एक कोई छोटा टू बी एच के मुश्किल से अफोर्ड कर पा रहे हैं, तो कल को ये आपके लिए अनअफोर्डेबल कैटेगरी में आ जाने वाला है, आप उसे खरीद ही नहीं पाएंगे, भले ही आप कहीं ना कहीं अपनी टीयर टू सिटी के किसी एसेट को लिक्विडेट करने का डिसीजन भी लें। तो, तो कहीं से भी ये लॉजिकल नहीं है कि आप सबसे पहले टीयर टू सिटी में इन्वेस्ट करें फिर टीयर वन सिटी में इन्वेस्ट करें। मेरे हिसाब से आपकी जहाँ भी जॉब है, जैसे आप अगर IT professional हैं तो आपको बैंगलोर, पुणे, Gurgaon आपके रडार पर होना चाहिए। पहली इन्वेस्टमेंट आपने इन तीनों में से किसी एक शहर में कर चुकी है, कर रखी है, फिर आपको जंप होना है अपने टीयर टू सिटीज़ में, राइट। हमारे पेरेंट्स भी ऐसा करते आए हैं। आप देखें, अगर, अगर आपके पिताजी एग्जाम्पल के तौर पर किसी गवर्नमेंट ऑफिसर थे, वर्किंग प्रोफेशनल थे, राइट, तो उन्होंने भी पहले वहीं इन्वेस्ट किया होगा जहां पर वो काम करते हैं या बड़े शहरों में। गांव जा कर के उन्होंने इन्वेस्ट नहीं किया होगा। पहले वो एक सिटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ पर जब वो स्टेबल हो जाते हैं फिर घर की तरफ रुख करते हैं। तो यही चीज़ आपको यहाँ भी अप्लाई करनी चाहिए। जब आप किसी टीयर टू सिटी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप ये हमेशा ध्यान रखें कि आप अपने टीयर वन सिटी के घर लाइबिलिटी, लोन वगैरह से बिल्कुल फ्री हों, तभी अपने टीयर टू सिटी में जाएं। पेरेंट्स की अपनी सेल्फिशनेस होती है, वो गलत नहीं है अपनी जगह पर, मैं हमेशा यही कहता हूँ, बट वो अपने आप को और अच्छा दिखाना चाहते हैं अपनी सोसाइटी में और ऊंचा दिखाना चाहते हैं। बट इसकी कॉस्ट क्या है? इसकी कॉस्ट आपके जेब पर सबसे ज़्यादा है, ये बिल्कुल ध्यान रखिए। सेम NRI वाला जो केस है आपके लिए भी एप्लीकेबल है, सारी चीज़ें आपके लिए एप्लीकेबल हैं।
specially in terms of affordability, right. तो इस तरीके के केसेस मुझे बहुत मिलते हैं कि घर बहुत अच्छा सा बना दिया, एक से डेढ़ करोड़ रुपए लगा दिए किसी पटना जैसे नॉर्मल शहर में, और जब यहाँ पर लेने की बारी आई तो अब पेरेंट्स के पास पैसे नहीं हैं, खुद के पास पैसे नहीं हैं, वहाँ पर कंस्ट्रक्शन का हाउसिंग लोन है, रेंटल्स कोविड में भले ही कॉम्प्रोमाइज़ थे बट अब वापस से बाउंस बैक हो चुके हैं, तो वहाँ पर रेंटल्स इतना मिल नहीं रहा, वहाँ के पैसे कुछ भी नहीं है, हार्डली जो पेरेंट्स के मेडिकल एक्सपेंसेस भी नहीं देख पाते वहाँ के रेंटल्स, यहाँ से पैसा जाना होता है वहाँ पर, राइट, या उनको अपने पेंशन से चीज़ों को देखना पड़ता है, और यहाँ पर आप रेंट्स भी पे कर रहे हैं। अगर यही उल्टा हुआ होता, भले ही आप कोविड के बाद वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, बट बाई चांस आपने एक नोएडा, Gurgaon, बैंगलोर जैसे शहर में, पुणे जैसे शहर में एक घर ले लिया होता, तो रेंटल्स जहां हम पाँच से सात हज़ार या दस हज़ार की बात कर रहे हैं, वहाँ पर आपको रेंटल्स चालीस, पैंतालीस, पचास हज़ार रुपये मिलते। उतने में तो आप अपने पूरे हाउस होल्ड एक्सपेंसेस किसी भी टीयर टू सिटी में एग्जीक्यूट कर पाते, राइट। तो अभी भी देर नहीं हुई है। I think अगर आज आप अफोर्ड कर पा रहे हैं तो कर लीजिए, टीयर टू सिटी में ना जाइए। बट मैंने कुछ लोगों को खुद रिकमेंड किया है कि आपको अपनी टीयर टू सिटी में इन्वेस्ट करना चाहिए। दैट डिपेंड्स, जैसे अगर आप अयोध्या से हैं, बनारस से हैं, गोरखपुर में जो गोरखपुर की नई डेवलपमेंट अथॉरिटी आ रही है हाईवे के पास लखनऊ वाले रास्ते पर, वहाँ कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कुछ ऐसा स्टोरी जहाँ पर कि कुछ बहुत कुछ बड़ा और अच्छा होने वाला है, तो ऐसी चीज़ें फिर भी ठीक हैं, क्योंकि वहाँ पर एप्रिसिएशन इतना ज़्यादा मिल जाएगा आपको, मतलब बीस का चालीस, चालीस का अस्सी, राइट, अस्सी का दो करोड़ भी मिल सकता है, इतना बड़ा आपको जंप मिल जाएगा क्योंकि वहाँ पर स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा हैं। बट स्पेशली ऐसे शहर में जहाँ स्टोरीज़ बहुत कम है, नॉर्मल है, जस्ट अनदर थिंग है, जैसे कानपुर का मैंने नाम लिया, राइट, इवन लखनऊ भी बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, भोपाल हो गया हमारा, पटना हो गया हमारा, मुजफ्फरपुर, कुछ भी आप एग्जाम्पल ले लें, कोई भी जस्ट अनदर सिटी उठा लें। आज के डेट में अगर हरियाणा की बात करें, रोहतक हो गया, भिवानी हो गया, राइट, झज्जर हो गया, इन सब जगहों पर कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला कि आप वहाँ पर इन्वेस्ट कर लें और कल को लिक्विडेट करके Gurgaon जैसे शहर में, मुंबई जैसे शहर में, बैंगलोर जैसे शहर में कुछ ले पाएँ। तो राइट, जो चीज़ें मैंने आपको NRI वाली चीज़ें बताई, मेंटेनेंस वगैरह का भी इश्यूज आते ही आने ही वाले हैं, राइट, तो जो मैंने वहाँ पर चीज़ें आपको बताई वो एज इट इज़ आपके लिए एप्लीकेबल है, तो ध्यान दें। मैंने इन दो पॉइंट्स को इसलिए क्लब किया क्योंकि जो NRIs हैं वो Domestic Investors से कुछ सीख पाएँ, NRI से तो सीखे ही सीखे मेरे एनालिसिस से, और जो Domestic Investors हैं वो NRIs वाले केस से कुछ सीख पाएँ, और दोनों को मैंने क्लब किया। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो गई है, बट एनीवेज जो भी बिल्कुल लास्ट तक देखेगा उसको वैल्यू एडिशन ज़रूर मिलेगी। तो आशा करता हूँ कि मैं अपनी वीडियोस के माध्यम से आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर पाता रहूँ।
और मैंने इंटरेक्टिव वे में कम्युनिकेट करने के लिए, आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए इलीट मेंबरशिप ओपन की है, जहां पर हम मंथली मिलते हैं ऐसे ही एजुकेशनल कंटेंट्स के साथ इंटरेक्टिव वे में आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए। तो अगर अभी तक आपने इलीट मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करने के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर अभी तक स्पेशली नहीं किया है तो। Right, thank you for watching till the end. See you और भी अच्छी वीडियोस।